हार एक बैक्ती अपने लाइफ में खुस रहना चाहता है लेकिन खुस नहीं रह पाता है आज मैं आपको अपने लाइफ के रिकार्डिंग तीन ऐसी चीजों को किलियर करने वाला हूं ऐसे समझ सकते हो ट्रीक टिप्स जो हमेशा बोलते हो ना कि टिप्स चाहिए ट्रीक चाह आते हो तीन चीजों को किलियर करने वाला हूं तीन चीजों को अपने लाइफ के रिकार्डिंग हमेशा खुस रहोगे ऐसा कोई नहीं है कि एसा कोई थियोडी है कुछ भी नहीं है दोस्त कुद का experience है और खुद बहुत सारे बंदों का करते हुए देखा मैंने और खुद किलियर करने जा रहा हूं तीन चीज है अपलाई करो लाइफ के रिकार्डिंग जिन्दगी भड़ हमेशा के लिए खुस रहोगे कोई व्यक्ति आपको दुखी नहीं कर पाएगा नमस्कार दोस्त मैं रुपेश शर्वा मोटिवेशनल इस्पिकर लाइफ को सबसे पहला न एक्सेसाइज करने का परन्याम करने का और जब एक व्यक्ति उगते हुए सूरज को देखता है तो व्यक्ति अपने अंदर आत्म विश्वास से भड़ जाता है क्योंकि सूरज खुद आत्म विश्वास से भड़ा रहता है दोस्त क्योंकि पूरे दिन आपको रोशनी देत है हर एक चीज देता है इसलिए दोस्त अगर सुबह उठके आप सुरज को निकलते हुए देखते हो तो आप खुद आत्म विश्वास से बढ़ जाते हो आपको पता था सुबह उठने से ऐसा भी फाइदा होता है अगर नहीं उठते हो तो आज और अभी से उठना चालू करो और इस शुष को अपलाई करो अपने लाइफ के रिकार्डिंग आपके लाइफ में खुसी ही खुसी होगा दोस्त दूसरा most important point दोस्त बरतमान में जीओ लेकिन 70 से 90% लोग बरतमान में नहीं जीते हैं अपने past में जीते हैं अपने future में जीते हैं पास्ट और future के चकर में अपना present बरबाद कर लेते हैं इसलिए दोस्त अगर आप present time में जीते हो बरतमान समय में जीते हो तो आपके life का 90% problem ऐसे ही solve हो जाता है कि आप present time में जी रहे हो लेकिन उस ब्यक्ति के life का problem कभी भी solve नहीं हो सकता जो past और future में जीता है इसलिए दोस्त बोला जाता है जिंद हो रहा है उसको enjoy करो हमेशा खुस रहोगे मजें खरे हुए इसलिए दोस्त परजेंट टाइम में जी ओ तीसरा most important point दोस्त अपने पसंद का काम किया करो क्योंकि एक ब्यक्ति अपने जीवन का 50% अपने काम में बिताता है इसलिए सबसे ज्यादा most important role play करता है आपका work अगर आपका काम आपके मन पसंद का नहीं है बोड हो जाओगे, irritate हो जाओगे, frustrated हो जाओगे और उसका frustration अपने family और अपने life के recording निकालोगे इसलिए दोस्त आप अपने काम अपने पसंद का किया करो जो आपको पसंद आता है जो आपको करने में अच्छा लगता है उसी काम को क किया करो क्योंकि बहुत सारे व्यक्ति जो अपने जीवन में सफल हुए उनका मानना है कि अगर व्यक्ति सफल होना चाहता है तो खुद के अपने पसंद का काम करना होगा, अगर आप अपने पसंद का काम नहीं करोगे तो आप अपने जीवन में कभी सफल नहीं तारीका था तीन तरीका था अगर आप अपने जीवान में खुश रहना चाहते हो हमेशा हमेशा के लिए एक नए वीडियो के साथ